आज हम Veg Paratha बनाएंगे। ये खाने में बहुत टेस्टी होता है और बनाने में बहुत आसान होता है। नमस्कार, मैं प्रीति, Preeti Safron में आपका स्वागत करती हूँ। यदि मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। चलिए अब हम देखते हैं कि Veg Paratha कैसे बनाते हैं। Veg Paratha बनाने के लिए ये मैंने 3 कटोरी गेहूं का आटा लिया है। अब इसमें हम 2 चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे, मिक्स करेंगे और इसमें हम 1 चम्मच रेगुलर नमक डालेंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम पानी की सहायता से आटे का डो लगाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम मुलायम आटा तैयार करेंगे। हमने सॉफ्ट आटा तैयार कर लिया है। अब इसको हम 15 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। अब हम स्टफिंग तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने आधा कप पत्ता गोभी लिया है, इसको बारीक काट लिया। एक शिमला मिर्च लिया, इसको बारीक काट लिया। एक हरी मिर्च ली है, इसको बारीक काट लिया, ये भी डाल देंगे। यदि आप बच्चों का बनाएं तो ये स्किप कर सकते हैं। ये एक मीडियम साइज का बॉइल्ड आलू लिया है, इसको मैंने ग्रेट कर लिया है। ये मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, इसको भी मैंने ग्रेट कर लिया है। और ये 2 बड़े चम्मच मैंने डाइस वाले चीज़ लिया है और कुछ हरे धनिया की पत्ती है, इसको डाल देंगे। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर और हम 1 चम्मच नमक डालेंगे। और इन सभी को हम मिक्स कर लेंगे। स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। अब हम पराठा बनाएंगे। आटा भी हमारा तैयार हो गया है। अब हम आटे से एक पेड़ा तोड़ेंगे और लोई बनाएंगे और इसको हम थोड़ा सा रोटी के शेप में बेलेंगे। अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। आपको स्टफिंग जितनी भरनी हो उतनी भर सकते हैं, कम या ज़्यादा। अब हम इस लोई को बंद करेंगे।
और इसको अब हम पराठे के शेप में बेल लेंगे। पराठे को हमें ज़्यादा पतला नहीं करना, थोड़ा मोटा ही रखेंगे। पराठे को हमने बेल लिया है, अब इसको हम सेकेंगे। अब हम तवा लेंगे और गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा बटर डालेंगे और 1 चम्मच ऑयल डालेंगे और इसके ऊपर हम पराठा डाल देंगे। अब पराठे को हम दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे। अब हम पराठे को पलटेंगे और दोनों तरफ से हम सेकेंगे। हमारा पराठा सिक गया है। इसी तरह से हम सारे पराठे बनाएंगे और फिर सर्व करेंगे। हमारा Veg Paratha बनके तैयार है। आप इसे चटनी या रायते के साथ ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर में सर्व कर सकते हैं। ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम अगली रेसिपी के साथ आपसे मिलते हैं। नमस्कार।